हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point. आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं सत्र 2024-25 अंतः जनपदीय स्थानांतरण समायोजन के संबंध में सरप्लस प्रधानाध्यापक का चिन्हांकन किस प्रकार से किया जाएगा, साथ ही डेफिसिट विद्यालयों का चिन्हांकन किस प्रकार से किया जाएगा और साथ ही विद्यालय आवंटन का आधार क्या रहेगा, साथ ही सरप्लस की संख्या डेफिसिट पदों की संख्या से कम होने की स्थिति में समायोजन किस प्रकार से किया जाएगा, इन सभी बिंदुओं पर और अन्य बिंदुओं पर भी चर्चा करने जा रहे हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके और शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube Channel के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज के वीडियो के शीर्षक की तरफ। ये आदेश है सोलह आठ दो हज़ार चौबीस का और प्रेषक हैं सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज। विषय है शैक्षिक सत्र 2024-25 में अंतः जनपदीय स्थानांतरण समायोजन के संबंध में। और इसमें थोड़ा नीचे आ जाते हैं। परिषदीय के पत्र दिनांक बारह आठ दो हज़ार चौबीस द्वारा दिनांक सोलह आठ दो हज़ार चौबीस से सत्रह आठ दो हज़ार चौबीस तक आवश्यकता वाले विद्यालयों की सूची तथा सरप्लस शिक्षकों की सूची जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के लॉगिन पर प्रदर्शित किया जाना तथा जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा परीक्षणों उपरांत डाटा अंतिम रूप से लॉक किया जाने की कार्रवाई किया जाना निर्धारित है। उक्त सूची राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा विकसित पोर्टल पर इस पर प्रदर्शित की जाएगी, जिस पर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों द्वारा डिफ़ॉल्ट पासवर्ड समायोजन है 2024 से लॉगिन किया जा सकेगा और उक्त पासवर्ड प्रथम लॉगिन के उपरांत परिवर्तित किया जाना अनिवार्य होगा। आवश्यकता वाले विद्यालयों की सूची तथा सरप्लस सूची का परीक्षण निम्नवत प्रक्रिया के अनुसार किया जाना है। तो शून्य नामांकन वाले प्राथमिक विद्यालयों में सरप्लस तथा डेफिसिट सहायक अध्यापक प्रधानाध्यापक का चिन्हांकन देख लेते हैं। विद्यालय विद्यालय जहां पर पूर्व से शिक्षा मित्र कार्यरत हैं तो विद्यालय में कार्यरत सभी सहायक अध्यापक प्रधानाध्यापक को सरप्लस माना जाएगा। और दूसरे बिंदु में देख लेते हैं क्या है।
विद्यालय जहां पर सूर्य विद्यालय जहां पर पूर्व से शिक्षा मित्र कार्यरत नहीं है तो विद्यालय में कार्यरत सहायक अध्यापकों में से एक वरिष्ठतम को छोड़ते हुए शेष सभी सहायक अध्यापक प्रधान अध्यापक को सरप्लस माना जाएगा तथा विद्यालय में सहायक अध्यापक कार्यरत नहीं है तो जीरो एक वरिष्ठतम प्रधान अध्यापक को छोड़ते हुए शेष प्रधानाध्यापक को सरप्लस माना जाएगा। विद्यालय जहां पर पूर्व से एक शिक्षक, शिक्षा मित्र, सहायक अध्यापक, प्रधानाध्यापक को जोड़कर कार्यरत है तो विद्यालय को डेफिसिट नहीं माना जाएगा। और कहाँ माना जाएगा देख लेते हैं। विद्यालय जहां पर पूर्व से जीरो जीरो शिक्षक, शिक्षा मित्र, सहायक अध्यापक वे प्रधान अध्यापक को जोड़कर कार्यरत है तो विद्यालय को डेफिसिट माना जाएगा। वे जीरो एक सहायक अध्यापक की वैकेंसी प्रदर्शित की जाएगी। एक वे अधिक नामांकन वाले विद्यालय में आरटीई मानक के अनुसार डेफिसिट विद्यालय तथा सरप्लस प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर का चिन्हांकन किस प्रकार से किया जाएगा देख लेते हैं। प्राथमिक विद्यालयों में H T P S head teacher प्राथमिक विद्यालय प्राइमरी स्कूल और असिस्टेंट टीचर जूनियर कैडर के कॉलम से अंकित शिक्षक संख्या प्रधान अध्यापक प्राथमिक स्तर है। और डेफिसिट विद्यालय का चिन्हांकन विद्यालय जहां पर 150 से अधिक नामांकन है तथा प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर पर कार्यरत नहीं है तो ऐसे विद्यालय को डेफिसिट माना जाएगा। वे एक प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर की वैकेंसी प्रदर्शित की जाएगी। तो यदि एक से 150 से ज़्यादा है तो वहीं पर प्रधानाध्यापक की वैकेंसी प्रदर्शित की जाएगी और यदि 150 या 150 से कम है तो वहाँ पर प्रधानाध्यापक की वैकेंसी प्रदर्शित नहीं की जाएगी। सरप्लस प्रधानाध्यापक का चिन्हांकन किस प्रकार से किया जाएगा देख लेते हैं। विद्यालय जहां पर एक से अधिक प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर कार्यरत हैं तो वहां एक वरिष्ठतम प्रधान अध्यापक प्राथमिक स्तर को छोड़ते हुए शेष प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर को सरप्लस माना जाएगा। जैसे कि कई प्राथमिक विद्यालयों को मर्ज कर दिया था, कंपोजिट कर दिया था और वहाँ पर इस प्रकार की स्थिति है तो वहाँ के लिए ये बिंदु है।
शून्य से अधिक परंतु एक सौ इक्यावन से कम नामांकन वाले विद्यालयों में कार्यरत समस्त प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर को सरप्लस माना जाएगा। प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर की वैकेंसी को भरा जाना किस प्रकार से भरा जाएगा देख लेते हैं। शून्य नामांकन वाले प्राथमिक विद्यालय में सरप्लस चिन्हित प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर का जनपदवार पूल बनाया जाएगा और सर्वप्रथम इस पूल के प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर का पूल से कनिष्ठता के क्रम में के क्रम में जनपद स्तर पर उपलब्ध प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर की वैकेंसी के प्रति समायोजन किया जाना और यदि उपरोक्त प्रक्रिया के उपरांत जनपद स्तर पर प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर की वैकेंसी रह जाती है तो एक वे अधिक नामांकन वाले प्राथमिक विद्यालयों जहां पर एक से अधिक प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर पर कार्यरत हैं में सरप्लस चिन्हित प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर का जनपदवार पूल बनाया जाएगा और इस पूल के प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर का पूल में कनिष्ठता के क्रम में जनपद स्तर पर उपलब्ध प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर की वैकेंसी के प्रति समायोजन किया जाएगा। और नेक्स्ट देख लेते हैं, यदि उपरोक्त प्रक्रिया के उपरांत भी जनपद स्तर पर प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर की वैकेंसी रह जाती है तो जीरो से अधिक परंतु एक सौ इक्यावन से कम नामांकन वाले प्राथमिक विद्यालयों जहां पर प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर पर कार्यरत हैं में सरप्लस चिन्हित प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर का जनपदवार पूल बनाया जाएगा। इस पूल के प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर का पूल में कनिष्ठता के क्रम में जनपद स्तर पर उपलब्ध प्रधानाध्यापक प्राथमिक स्तर की वैकेंसी के प्रति समायोजन किया जाएगा। तो इस प्रकार से ये प्रधानाध्यापक का एक पूल बनाया जाएगा और इस प्रकार से उनको भरा जाएगा। एक वे अधिक नामांकन वाले प्राथमिक विद्यालय में आरटीई मानक के अनुसार डेफिसिट तथा सरप्लस सहायक अध्यापक प्राथमिक स्तर का चिन्हांकन देख लेते हैं। तो विद्यालयवार आरटीई मानक के अनुसार सहायक अध्यापक प्राथमिक स्तर की आवश्यकता का निर्धारण। विद्यालयवार आरटीई मानक के अनुसार सहायक अध्यापक प्राथमिक स्तर की आवश्यकता से अधिक कार्यरत सहायक अध्यापक प्राथमिक स्तर की संख्या के बराबर कनिष्ठतम सहायक अध्यापक प्राथमिक स्तर को सरप्लस माना जाएगा और सरप्लस सहायक अध्यापक प्राथमिक स्तर की संख्या डेफिसिट पदों की संख्या से अधिक होने की स्थिति में डेफिसिट पदों की संख्या के बराबर समायोजन किया जाएगा।
सरप्लस की संख्या डेफिसिट पदों की संख्या से कम होने की स्थिति में रिक्तियों हेतु विद्यालयों का चयन डेफिसिट विद्यालयों की सूची में से निम्नवत किया जाना है। जैसे शून्य शिक्षक व शून्य शिक्षा मित्र वाले विद्यालयों में छात्र नामांकन के घटते क्रम में दो दो शिक्षक रखे जाएंगे और शून्य शिक्षक परंतु शिक्षा मित्र कार्यरत वाले विद्यालयों में छात्र नामांकन के घटते क्रम में एक एक शिक्षक रखे जाएंगे और एक शिक्षक व शून्य शिक्षा मित्र वाले विद्यालयों में छात्र नामांकन के घटते क्रम में एक एक शिक्षक रखे जाएंगे और एक शिक्षक परंतु शिक्षा मित्र कार्यरत वाले विद्यालय में छात्र नामांकन के घटते क्रम में एक एक शिक्षक रखे जाएंगे। तत्पश्चात आरटीई मानक के अनुसार डेफिसिट विद्यालयों में छात्र नामांकन के घटते क्रम में एक एक शिक्षक रखे जाएंगे। तत्पश्चात आरटीई मानक के अनुसार डेफिसिट विद्यालय में छात्र नामांकन के घटते क्रम में एक एक अतिरिक्त शिक्षक उपरोक्त कार्रवाई सरप्लस सहायक अध्यापक प्राथमिक स्तर की उपलब्ध संख्या के समायोजित होने तक क्रम से की जाएगी। सरप्लस सहायक अध्यापक प्राथमिक स्तर हेतु रिक्तियों की संख्या यथासंभव कुल सरप्लस सहायक अध्यापक प्राथमिक स्तर की संख्या से पाँच अधिक का चिन्हांकन किया जाएगा। विद्यालय आवंटन विद्यालय आवंटन प्राप्त विद्यालयों के आधार पर निम्नलिखित क्रम में किया जाएगा। दिव्यांग महिला वरिष्ठता के अनुसार इसको प्राथमिकता दी जाएगी। उसके पश्चात दिव्यांग पुरुष वरिष्ठता के अनुसार इनको वरिष्ठ वरीयता दी जाएगी और शेष महिला वरिष्ठता क्रम में इनको वरीयता दी जाएगी और उसके पश्चात शेष पुरुष वरिष्ठता के क्रम में इनको महत्ता दी जाएगी। और कृपया तदनुसार समयबद्धता रूप से कार्रवाई करना सुनिश्चित करें। इस तरह से यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, थैंक्स। और यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक को प्राप्त कर सकते हैं।